दोस्तों, आप देख रहे हैं BABA DARSHAN NEWS। अभी मैं सासाराम प्रखंड के मुरादाबाद पंचायत के पैक्स गोदाम पर हैं। यहाँ पर हमारे साथ जो है ज़िला के डीसीओ साहब हैं अरविंद कुमार पासवान जी। उन्हीं से जानना चाहते हैं कि आज एक बैक इतवार का दिन है और इतवार के दिन में लोगों के पास आकर निरीक्षण करना, गोदामों पर निरीक्षण करना, एक कहीं ना कहीं एक सक्रियता नज़र आ रही है। और पासवान जी उन्हीं से जानना चाहते हैं।
आज एक्चुअल हम लोग निकले हैं पूरा फील्ड में, और चूँकि जिलाधिकारी महोदय की समीक्षा के क्रम में भी ये आया और राज्य स्तर की समीक्षा के क्रम में भी आया कि जो धान का कटोरा रोहतास है, यहाँ पर गत वर्ष से अभी भी हम लोग दो तीन प्रतिशत कम अधिप्राप्ति है। तो जो समीक्षा हम लोगों के द्वारा की गई थी, ये जानकारी मिली कि किसान बंधु को बाज़ार में जो है अधिक मूल्य मिल रहा है, इसलिए वो लोग नहीं आ रहे, जबकि हम लोगों ने व्यवस्था बनाए हुए है कि अड़तालीस घंटा के अंदर उन्हें उनके अकाउंट में रुपया भी जा रहा है और अच्छा मूल्य इक्कीस सौ तिरासी रुपया न्यूनतम समर्थन मूल्य है हमारा। तो आज इसी कारण से निकले हैं, किसान से खुद मिले। हम लोग लगातार किसान से भी मिल रहे हैं और सभी पंचायत में किसान सलाहकार, कृषि समन्वयक, प्रखंड कृषि पदाधिकारी, सहकारिता प्रसार पदाधिकारी लगा हुआ है। तो औचक आज मैं भी निकला हूं और किसानों से भी मुझे मिलना है। आप देखेंगे अभी जस्ट वहां से किसान से भी मिल के आपके सामने आया हूं। तो किसान बंधु का कहना है कि बाज़ार में अधिक मूल्य है, लेकिन प्रत्येक साल वो पैक्स में ही देते हैं। तो हम लोगों ने उनको भी प्रेरित किया कि आप पैक्स में दें और अधिक से अधिक लाभ उठाएं न्यूनतम समर्थन मूल्य का। बाज़ार में जो
एक सवाल है सर कि क्या नाम है, आज रविवार है और रविवार के दिन जो है आप निकले हैं कहीं ना कहीं तो
नहीं, रविवार के दिन हमारा किसान बंधु के लिए कोई रविवार और शनिवार नहीं होता है। और हमारा जो है ये कृषि प्रधान जिला भी है, राज्य भी है, और किसानों के हित के लिए, आर्थिक संवर्धन के लिए ही हम लोग काम करते हैं। वो खुशहाल रहेंगे तभी हमारा समाज खुशहाल रहेगा। तो किसान के लिए अगर रविवार नहीं है, कोई छुट्टी नहीं है, तो हम लोगों के लिए कितना रविवार होगा। हम लोग इसी के लिए निकले हैं कि किसान बंधु से मिलें और उनकी समस्याओं को जानें, उन्हें प्रेरित करें कि आप जाएं और धान जो है पैक्सों में दें।
ये अरविंद कुमार पासवान जी थे जो सासाराम रोहतास ज़िला के डीसीओ हैं। उनका कहना है कि हम जो है लगातार जो है कम से कम 20 पैक्सों पर अपना निरीक्षण करेंगे और निरीक्षण करने के बाद जो उदासी है किसानों के प्रति वो बिल्कुल देखने को नहीं मिल रही है और सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा है, सारी चीज़ है। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ मैं इनामुल्ला खान।
अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकॉन को दबाइए।